क्या Rishabh Pant ने बढ़ा दी है KL Rahul की टेंशन? वेल, टेंशन तो बढ़ी है गुरु, क्योंकि अब आपको तय करना है कि आप किधर दिख रहे हैं। उस KL Rahul की तरफ जो आते हैं, ठहरते हैं, रन बनाते हैं, 111 बॉल पे 37 रन, या उस Rishabh Pant पर जो इंटेंट दिखाते हैं, 47 बॉल 61 रन। दलीप ट्रॉफी का match, red ball cricket, Rishabh Pant 21 महीने बाद वापसी और चर्चा जबरदस्त तरीके से चल रही है। ये चर्चा इसलिए भी है क्योंकि टीम इंडिया के लिए अगर आप विकेट कीपर बल्लेबाज खोजने जाएंगे तो आपको जो नाम आते हैं उसमें सबसे आगे नाम KL Rahul और Rishabh Pant का है, सबसे आगे, क्योंकि ईशान किशन दलीप ट्रॉफी में चोटिल हो गए हैं तो वो ऑब्वियस तौर पर बाहर है। के एस भरत के बल्ले से रन निकलते नहीं हैं, ध्रुव जुरेल ने परफॉर्मेंस की नहीं है, आ, संजू सैमसन को कंसीडर ही नहीं किया गया है तो कोई लॉजिक ही नहीं बनता उनका। बचे दो प्लेयर, एक KL Rahul, एक Rishabh Pant. Rishabh Pant ने उसी दलीप ट्रॉफी में 47 बॉल पर 61 रन बनाए, जिसमें 111 बॉल पर 37 रन KL Rahul ने बनाए। अब सवाल यह है कि पंत या फिर केएल, क्योंकि दोनों जो हैं वो अपने आप में कमाल हैं। Rishabh Pant हालांकि इस मैच में शानदार थे, 21 बॉलों में अर्धशतक लगाया और 21 महीने बाद आकर अर्धशतक लगाया और 34 बॉलों पर यह अर्धशतक था, मतलब पूरा स्टाइल स्टाइल दिखाया। विकेट कीपिंग जो है वो भी ऋषभ अच्छी कर रहे थे, हालांकि आउट जो हुए वो भी उसी बैटिंग की वजह से हुए, मतलब वो जो रेकलेस बैटिंग एटीट्यूड है कि हम मारेंगे हम मारेंगे, जो होगा देखा जाएगा, उसकी वजह से वो 61 रन पर आउट हुए। लेकिन Rishabh Pant इस मैच में KL Rahul की टेंशन बढ़ा रहे थे। शुरुआत में हालांकि जब बैटिंग करने आए तो वो भी KL Rahul की तरह खेल रहे थे, 10 बॉल पे 7 रन बनाकर खेल रहे थे और स्लो चल रहा था, लेकिन उसके बाद जो पेस पकड़ा वो जबरदस्त था। अगली 37 बॉलों पर ताबड़तोड़ चौके छक्के मारे और 9 चौके 2 छक्के का असर यह था कि ऋषभ का वो जो फियरलेस अप्रोच था वो दिखाई पड़ा। Rishabh Pant वैसे भी टेस्ट मैचेस में इंडिया की फेवरेट चॉइस रहे हैं। अगर आप याद करेंगे गैबा में टेस्ट मैचेस हो या बाकी जगह टेस्ट मैचेस हो, ऋषभ टेस्ट क्रिकेट को अलग तरीके से खेलते हैं और इसी वजह से वो गेम चेंजर माने जाते हैं। अब सवाल ये उठ रहा है कि क्या जो ये मैच था इसमें KL Rahul के सामने Rishabh Pant की बल्लेबाजी ज्यादा बेहतर थी? क्या Rishabh Pant ने इस आतिशबाजी से ये मेक श्योर किया कि KL Rahul जो है वो टेस्ट सीरीज में बेंच पर बैठेंगे? लगता तो ऐसा है। हालांकि ऋषभ के लिए वापसी इतनी आसान नहीं थी। आ, एक बहुत खतरनाक एक्सीडेंट उनका हुआ था 30 दिसंबर 2022 को। उसके बाद तकरीबन 15 महीने तक वो क्रिकेट से बाहर थे। फिर एक शानदार कमबैक जो था वो आईपीएल में किया। Most run scorer for DC IPL 2024 में रहे, highest run scorer versus Pakistan in T twenty world cup 2024 में रहे। और अब यहां पर जब उनकी वापसी हो रही है फर्स्ट क्लास मैच 21 महीने के बाद, तो 47 पर 61 मारा Rishabh Pant. टेस्ट क्रिकेट में तो मैं उनको मानता हूं कि वो इंडिया के फेवरेट विकेट कीपर होने चाहिए।
कई बार टी ट्वेंटी में क्वेश्चंस होते हैं, बट टेस्ट में उनका कोई सानी नहीं है। टेस्ट क्रिकेट में उनकी जो परफॉर्मेंस है, जो बैटिंग है, एबिलिटी है, वो अगर आप उठाकर देखेंगे तो आपको बाकी फॉर्मेट में अलग नजर आती है। और यही है कि Rishabh Pant सरप्राइज लेकर आते हैं। वो टी ट्वेंटी टेस्ट में खेलते हैं, it's good for Indian future. लेकिन क्या ये KL Rahul की परेशानी को बढ़ाएगा? क्योंकि इंडिया को इस साल 10 मैचेस खेलने हैं जो बांग्लादेश सीरीज से स्टार्ट हो जाएंगे और इंडिया का स्क्वाड जो है वो अनाउंस होने वाला है। ऐसे में विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर क्या इनका नाम आएगा, देखने वाली बात है। KL Rahul यहां पर मौजूद है, आ, देखा जाएगा। ईशान किशन जैसा कि हमने आपको बताया वो इंजर्ड है तो वो बाहर हो गए। संजू सैमसन को कंसीडर नहीं किया जा रहा है। के एस भरत को मौका दिया गया था बट उनके बल्ले से रन निकलता ही नहीं है, तेरह सोलह। ऋषभ ने स्मैश में रन बनाए और वो एबिलिटी दिखा दी। KL Rahul टिके, ठहरने की कोशिश की, सैंतीस रन बनाए, लेकिन फिर वही है कि KL Rahul का अप्रोच और ऋषभ का अप्रोच बहुत फर्क है। अब टीम इंडिया किस अप्रोच से जाएगी, क्या वो डिफेंसिव अप्रोच या ऋषभ के इंटेंट, ये देखने वाली बात होगी। वैसे ऋषभ के अगर ओवरऑल करियर की बात करें, तैंतीस टेस्ट मैचेस में दो हज़ार दो सौ इकहत्तर रन, 159 हाईएस्ट, 43 का एवरेज है और स्ट्राइक रेट भी कमाल का है। KL Rahul ने 50 मैचेस खेले हैं जिसमें दो हज़ार आठ सौ तिरसठ रन है, चौंतीस का एवरेज है। तो एवरेज और आपका स्ट्राइक रेट दोनों पंत का बेहतर है। शायद पंत मेरे हिसाब से केएल पर टेस्ट मैचेस से भारी पड़ जाए। What's your take, let us know.